स्टूडेंट्स, आज हम कक्षा दसवीं का चैप्टर पंद्रह प्रायिकता इसके प्रश्नों को हल करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न है, यदि पी ई बराबर जीरो दशमलव जीरो एक है तो पी ई नहीं का मान क्या होगा? तो हमने पी ई बार या ई नहीं का मान निकालना है। तो हम जानते हैं पी ई जमा पी ई नहीं बराबर एक। तो पी ई नहीं का हमने मान निकालना है तो पी ई नहीं की वैल्यू आ जाएगी वन माइनस पी ई। तो एक में से इसे हम माइनस कर देंगे और जब एक में से इसे माइनस करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा जीरो दशमलव नौ नौ। हम अगला प्रश्न देखते हैं। तो यदि पी ई का मान दिया हुआ जीरो दशमलव छः आठ है तो पी ई नहीं का मान क्या होगा? तो हम वही सूत्र यूज़ करते हैं, पी ई नहीं बराबर एक माइनस पी ई। तो एक में से पी ई का मान रख देते हैं हम, तो जब इसे माइनस करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा जीरो दशमलव तीन दो। तो इस प्रकार हम पी ई नहीं का मान ज्ञात कर सकते हैं। तो हम अगला प्रश्न देखते हैं, यदि पी ई नहीं का मान जीरो दशमलव चार है तो पी ई का मान क्या होगा? तो हम पी ई का मान निकालते हैं, तो पी ई बराबर एक माइनस पी ई नहीं, तो हम ये सूत्र इस्तेमाल करते हैं, तो एक माइनस जीरो दशमलव चार, तो जब एक में से इसे माइनस करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा जीरो दशमलव छः। तो इस प्रकार हम पी ई का मान ज्ञात कर सकते हैं। हम अगला प्रश्न देखते हैं, पासे को एक बार फेंकने पर चार से बड़ी संख्या प्राप्त होने की प्रायिकता क्या होती है? तो हम पहले प्रायिकता का सूत्र देखते हैं। प्रायिकता अनुकूल परिणामों की संख्या बटे कुल संभाव्य परिणामों की संख्या। तो पासे को एक बार फेंकने पर, तो पासे में हम जानते हैं कि एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः आ सकते हैं। तो हमारे चार से अधिक नंबर है हमारे पाँच और छः, तो हमारे कुल परिणाम हो गए अनुकूल परिणाम दो और कुल परिणाम है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो कैंसिल कर देंगे, तो ये हमारा प्रायिकता आ जाएगी चार से अधिक की एक बटे तीन। हम अगला प्रश्न देखते हैं। एक पासे को एक बार फेंका जाता है तो अभाज्य संख्या को प्राप्त करने की प्रायिकता कितनी होगी? तो हम प्रायिकता पी अभाज्य संख्या, तो हम पासे की एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, तो हम अभाज्य संख्या लिख लेते हैं। तो एक अभाज्य संख्या नहीं है, दो अभाज्य संख्या है, तीन अभाज्य संख्या है, अभाज्य संख्या नहीं है, अभाज्य संख्या है, अभाज्य संख्या नहीं है। तो दो, तीन और पाँच, तो हमारी कुल अभाज्य संख्याएँ होगी तीन और कुल संख्याएँ हैं हमारी छः। तो जो हमारे अनुकूल परिणाम है तीन है और कुल परिणाम छः है, तो इसको हम कैंसिल करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा आंसर वन बाय टू। हम अपना अगला प्रश्न देखते हैं। एक पासे को एक बार फेंका जाता है तो विषम संख्या प्राप्त होने की क्या प्रायिकता है? तो पासे में जो नंबर आते हैं वो one, two, three, four, five और सिक्स, तो विषम संख्याएं हैं एक, तीन और पाँच। तो पी विषम संख्या बराबर, तो कुल हमारे अनुकूल परिणाम है तीन और कुल परिणाम हो गए छः, तो कैंसिल कर देंगे इसको, तो हमारा आंसर आ जाएगा एक बटे दो। अगला प्रश्न देखते हैं। एक थैले में तीन लाल, पांच काली और चार सफ़ेद गेंदें हैं। थैले में से एक यादृच्छा से निकाली गई गेंद के सफ़ेद, लाल, काली गेंद होने की प्रायिकता क्या है? तो हम पहले लिख लेते हैं। लाल गेंदें हमारे पास दी हुई हैं तीन, काली बराबर पाँच और सफ़ेद चार। तो हम इनका कुल योग निकाल लेते हैं। कुल योग बराबर तीन जमा पाँच जमा चार, तो आठ और चार बारह हो जाएगा। तो हमने प्रायिकता निकालनी है सफ़ेद गेंद, तो पी सफ़ेद, तो सफ़ेद गेंदें हमारे पास दी हुई हैं चार और कुल गेंदें हमारे पास हैं बारह, तो चार बटे बारह, तो इसको काट देंगे हम, तो चार एकम चार और चार तीय बारह, तो ये आंसर आ जाएगा एक बटे तीन। तो हम लाल गेंद की प्रायिकता देखते हैं। तो पी लाल बराबर तीन बटे बारह, तो लाल गेंदें हमारे पास तीन है और कुल गेंदें हमारे पास बारह हैं, तो हम इसको काट देते हैं तो ये एक बटे चार आ जाएगा। तो लाल गेंद की प्रायिकता आ जाएगी एक बटे चार। तो काली गेंद की प्रायिकता पी काली, तो काली गेंदें हमें पाँच दी हुई हैं, तो पाँच बटे बारह, तो काली गेंद की प्रायिकता आ जाएगी पाँच बटे बारह। हम अपना अगला प्रश्न देखते हैं। एक डिब्बे में पांच लाल कंचे, आठ सफ़ेद कंचे और चार हरे कंचे हैं। इस डिब्बे में से एक कंचा यादृच्छा से निकाला जाता है तो इसकी क्या प्रायिकता है कि निकाला गया कंचा लाल है, सफ़ेद है, हरा नहीं है। तो हम पहले कंचों की संख्या लिख लेते हैं।
तो लाल कंचे हमें दिए हुए लाल बराबर पाँच, सफ़ेद आठ, हरे चार। तो हमने इनका कुल योग निकाल लेंगे। तो इनका कुल योग होता है कुल कंचे पाँच जमा आठ जमा चार, तो तेरह और चार सत्रह हो जाएगा। तो हमने नंबर जो हमारा पहला प्रश्न है लाल गेंद की, तो प्रायिकता लाल बराबर, तो लाल गेंदें हमारे पास पाँच है और कुल गेंदें हमारे पास सत्रह हैं। तो लाल गेंद की प्रायिकता आ जाएगी पाँच बटे सत्रह। तो फिर हम सफ़ेद गेंद की प्रायिकता निकालते हैं। प्रायिकता सफ़ेद, तो सफ़ेद हमारे पास गेंदें आठ हैं, तो आठ बटे सत्रह, तो अनुकूल परिणाम बटे कुल परिणाम। तो पी हरा नहीं, तो पी हरा नहीं, तो जो प्रायिकता हमने निकालनी है वो हरा नहीं होने की प्रायिकता निकालनी है। तो हरा नहीं का मतलब हमारे पास कि हरे को छोड़ के बाकी जो बचे कंचे, तो लाल कंचे पाँच हैं और सफ़ेद कंचे आठ हैं, तो हम इसको लिख लेंगे पाँच जमा आठ, तो हमारे पास हो गई है तेरह कंचे। तो पी हरा नहीं की प्रायिकता आएगी तेरह बटे सत्रह, क्योंकि हमने हरे कंचे नहीं लेने हैं, हरे कंचे को छोड़ के बाकी जो कंचे बच जाते हैं वो सारे इसमें आ जाएंगे। तो पी हरा नहीं की प्रायिकता आ जाएगी तेरह बटे सत्रह। तो इस प्रकार हम प्रायिकता ज्ञात कर सकते हैं।